अब कानपूर में वो होगा जो ना किसी ने सोचा था ना किसी को अंदेशा था तीन-तीन सुपरकॉप और ATS चीप को योगी ने कानपूर क्यों भेजा ऐसे पोलिस ओफिसर जो मुर्दों से भी राज उगलवा लेते हैं क्या कानपूर में अब कुछ बहुत पड़ा होने वाला है क्या कानपूर में कुछ ऐसा होने वाला है जो ना किसी ने सोचा था और ना ही किसी को अंदेशा था क्योंकि कानपूर में शुक्रवार कोई हिंसा की जड़ तक पहुँचने एक-एक साज़िश का परदाफाश करने की जिम्मेदारी सरकारने इंकाउंटर स्पेशलिस्ट अजे पाल शर्मा को सौपी है जिनके टीम में IPS अवनाश पांडे के अलावा तेस तरार चारू निगम भी होंगी इसके अलावे ATS चीफ नवीन अरोडा को भी कानपूर भीजा गया ताकि वो इस हिंसा के PFI कनेक्शन का पता लगा सके ये चारों अफिसर आपस में मिलकर क्या कर सकते हैं ये समझने के लिए आपको इन तेस तरार अफसरों के बारे में जानना होगा एक एक कर आपको सभी से रूबरू करवाते हैं सबसे पहले आपको सुपरकॉप अजे पाल शर्मा के बारे में बताते हैं अजे पाल ने 100 से जादा अंकाउंटर किये हैं इसलिए उन्हें अंकाउंटर स्पेशलिस्ट के तौर पर भी जाना जाता है 2011 बैच के IPS अजे पाल शर्मा पंजाब के रहने वाले हैं उनकी पहली पोस्टिंग सहरनपुर में हुई थी इसके बाद मतुरा गए फिर शामली अजे पाल शर्मा ने हर जिले में एंकाउंटर किये योगी सरकार के पहले कारेकाल में उन्हें नोईडा में पोस्टिंग दी गए अजे पाल शर्मा ने जून 2019 में रामपुर में 6 साल की बच्ची से रेड और हत्या के आरोपी नाजल को एंकाउंटर में गिरफतार किया था एंकाउंटर में नाजल को तीन-तीन गोलिया लगी थी इसके लिए उनकी खूब तारीफ हुई लोग उन्हें सिंखम कहने लगे अजे ने 100 से ज़्यादा एंकाउंटर किये पश्चमी यूपी के क्राइम की नब्स पर पकड़ अजे पाल की ज्यादातर पोस्टिंग पश्चमी यूपी में रही इसलिए स्रीजन के क्राइम की हर नब्स को बारीकी से समझते उनकी अगवाई में 60 हजार के नामी बदमाश नौशाद उर्फ डैनी और 12 हजार के नामी सरवर को पुलिस ने रेट किया था कहराना में पलायन के समझादार मुकीम काला गैंग के 50 जार के नामी अपरादिफ पुरकान को उन्हों नहीं किर अफ्तार किया था यही वजह है कि उपद्रव्यों से ने पटने के लिए उन्हें कानपूर भी जा गया अब आपको अजयपाल शर्मा की टीम में शामिल चारू निगम के हरतंगेज कारणामों सरू बरू करवाते हैं 2014 बैच की IPS चारू निगम आगरा की रहने वाली हैं चारू गोरकपुर में विधायक राधा मोहंदास अगरवाल से भड़ने के बाद चर्चा में आई थी उनकी पहली पोस्टिंग बतोर सहायक पुलिस अदिक्षक जासी में हुई थी चार महीने की तैनाती में उन्होंने चंबल के लैंड माइन माफिया से सीधा पंगा लिया और उनका वैद कारूबार बंद करवा दिया 118 गलत मुकदमों को खत्म करवा कर किया दिलो पर राज 2016 में चारू की बोस्टिंग गोरकपुर में हुई वहां मेडिकल कॉलेज से चोरी हुए बच्चों को बरामत करके आरोपी महिला को गिरफतार किया इस कारेवाई में उनकी खूब तारीफ हुई इसी दोरान उन्होंने लंबित विविचनाओं की फैरिस्त से 118 ऐसे केस निकाले जो गलत दर्ज किये गए थे चारुने ने खत्म करवाया इस वजह से उनकी छवी एक नर्म दिल और लोगों के लिए सोचने वाली पुलिस ओफिसर के रूपे बन गई 2015 बैच के IPS अविनाश पांडे का ग्रही जनपत खिरी है इनकंग टाक्स और डाक विभाग में सेवा देने के बाद वो IPS बने उनकी बरेली कानपूर और मैनपूरी में फिल्ड पोस्टिंग रही मौजूदा समय में वो मुरादाबाद में P.A.C. के कमांडें थे इससे पहले उननाव के S.P. थे उननाव का चार्ट संभालते हैं उन्होंने गो कशी रोकने के लिए छोटे बड़े सभी बूचर खानों पर ताला जड़वा दिया इससे गो तसकर जिला छोड़ कर भागने लगे इनके लिए कहा जाता है कि कारेवाई के दौरान कोई पैर्वी नहीं सुनते ATS चीफ नवीन अरोडा कानपूर हिंचा के मास्टर माइंड और उनके साथियों का PFI कनेक्शन सामने आया है PFI कनेक्शन सामने आने के बाद ATS की टीम आक्टिम मोड पर आ गई है CM योगी के आदेश पर ATS ADE नवीन अरोडा कानपूर पहुँच चुके हैं उनके साथ कमांडों का दस्ता भी पहुचा है अब ये चारो धाकड आफिसर आपस में विलकर कानपूर में क्या करने वाले इसका अंदासा कोई नहीं लगा सकता लेकिन हाँ इनके ट्राक रेकॉर्ड को देखते हुए इस बात की 130 गैरंटी है कि ये कुछ जरूर बढ़ा करेंगे जाते जाते आपको फिर बता दे कानपूर की यतीम खाने में शुक्रवार को जुमे की नमाज के बाद दो समदायों के बीच हिंसक जड़ाप हुई थी बवाल इतना बढ़ा था कि फारिंग तक बात पहुच गई थी करी पांच घंटे तक सडकों पर आराजकता रही कई दुकानों को लूटा गया तोड़ा गया पुलिस अब तक की जाज के आधार पर ये दावा करेंगे हिंसा साजिश का हिस्सा थी इसलिए सीम योगी ने अपने तेज तरार सुपर कॉप्स को इसकी जाज के जिम्मेदारी सौपी है ब्योरा रिपोर्ट अपना उत्तर प्रदेश